जिन्देगी एक सफर है सुहाना टायर पंचर कब हो किसमें जाना क्या आपको पता है कि आपकी गाड़ी का टायर कब पंचर होगा मुझे नहीं पता लेकिन इतना जरूर पता है कि पंचर हो जाए तो क्या करना है मैं यूस करूँगा यह यह बर्जमेंट टाइफ़न डीजिटल टायर इंफलेटर अब आप कहेंगे की टायर पंचर तो बनाना ही पड़ेगा हाँ बिल्कुल बनाना पड़ेगा। लेकिन तब आप क्या करेंगे जाब आपके नस्दीक में कहीं टायर पंचर दुकान होई न नेरे स्टायर पंचर दुकान 100 km 50 km दूर हो तब आप क्या करेंगे तो सब रखिए एट विजट हर डीटेल में आपको बताऊंगा आपको बिल्कूल भी टेंशन लेनी की ज़़ात नहीं है क्योंकि आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो चली सबसे पहले इसका हम लोग अन हम इसे लाउजल आपको एक्सिटर मिल जाता है इसे इससे आप फूटबॉल में हवा डाल सकते हैं आप चाहें बाइसेकल में हवा डाल सकते हैं और भी आगा किसी चीज में आपको हवा डालना इसके लिए भी इसको यूसरी हग तो इससे घख देंगेंग कि STEM केलिया एहां आपको यहाँ पर दे दिया गया है इसे भी हम रख देंगा साइड में और यह है हमारा फाइनल कॉंटेंट काफी है लबबग दो-तीन किलो तो होगा मुझे लगता है यहाँ उपर में इसे इस मशीन को पावर मिलेगा यह एक नॉजल पाइप जिससे आप अपने कार में हवा भर सकते हैं और उसका स्विच यहाँ पर आपको मिलने आएगा और इसे इस मशीन को पावर मिलेगा यह एक नॉजल पाइप जिससे आप अपने कार के टायर में हवा डाल सकते हैं केबल काफी लंबर दिया हुआ है गाइस कंपनी क्लेम कर दी है कि यह टायर इंफ्लेटर आपके कार में हवा भर सकता है 0-30 PSI वह भी सिर 2 मिनिट में और यह अप टू 150 PSI तक सपोर्ट करता है तो इसका भी हम इस वीडियो में आगे टेस्ट करने वाले हैं ए भाईया खाली अन्बॉक्सिंग दिखाएगा तनिक हवा भी डाल के दिखाएगे तो चलिए वह भी दिखाता हूं तो गाइस हम आगए अपने कार के सामने चलिए आप लोगों को मैं बताता हूं कि टायर में कैसे हवा फिल करना है तो गाइस आप देख सकते हैं मेरे कार का सिगरेट लाइटर पोर्ट है तो इस कनेक्टर को मैं यहां पे प्लग इन कर दूंगा एक चीश का बहुत ध्यान देजिएगा कि कभी भी अगर आप अपने कार में हवा फिल कर रहे हैं तो उस टाइम में कार का इंजन आप जरूर से ओन कर लेजिएगा अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो हो सकता है आपका बैटरी डिस्चार्ज हो जाए तो आप देख सकते हैं कि मैंने टायर से पूरी हवा निकाल दी है तो हमें इस नौजल को इस टायर में लगाना पड़ेगा और इसे रोटेट करके हमें टाइट करना पड़ेगा फुल टाइट तो आप द 16-inch का tire है हो सकता है इस वज़े से इसमें time थोड़ा ज़्यादा लगा हो और अगर आपका कोई छोटा tire है तो उसमें time कम भी लग सकता है बट I am not sure about that दोस्तों अब आते हैं वीडियो के सबसे important part में इस वीडियो को पूरा देखिएगा लास तक देखिएगा बिल्कुल भी skip मत करिएगा किकि सबसे important part यही है point number one दोस्तों एक four wheeler car में tire inflator का क्या काम आप सोच रहा होंगी हम 20-30 rupees में बाहर कोई भी tire shop में हवा डालवा सकते हैं ऐसे में हम 2500 या 3000 रूपीज खर्चा करके एक tire inflator क्यों खरी देए तो दोस्तों मान लेते हैं कि आप एक टूर पे निकले हुए हैं और आपने 200-300 km travel कर चुका है और आप किसी घाटिया किसी जंगल के रास्ते आगे बढ़ रहे हैं और आपको पता चलता है कि आपका जो tire है वो पंचवर हो चुका है तो ऐसे में आप क्या करेंगे अब कई लोग ये सोचे रहोंगे कि हमारे पास stepney तो रहता ही है stepney tire निकाल के हम लगा लेंगे और फिर आगे बढ़ जाएंगे तो दोस्तों आप भूल रहे हैं कि जब भी आप अपने tire में हावा डलवाते हैं बाहर से तो आप अकसर अपने stepney हम हावा डलाना भूल जाते हैं और ऐसे में अगर आपके पास एक tire inflator रहता है तो आपको लगेगा जान में जान आई इसलिए अगर आपके पास एक car है और उसमें अगर tire inflator नहीं है तो आप तुरंद एक tire inflator purchase करिए point number two दोस्तो market में दो प्रकार का tire inflator रहता है एक wireless होता है जिसमें एक बैटरी इन-bilt रहता है आपको बैटरी को charge करकर फिर आपको हवा डालना रहता है और दूसरा जिसमें आपको वायर दिया रहता है जिसे आपको सिगरेट पोर्ट में लगाना रहता है अपने कार के और फिर आपको टैर में हवा डालने रहता है ऐसे में आपके मन में डाउट होगा कि हमें कौन सा टाइप कर लेना चाहिए वायरलेस लेना चाहिए कि वायर व कर लिए उसके बाद अगर आप उसको चार्ज करना भूल गए तो आप उसको दुबारा यूज नहीं कर सकेंगे वही अगर आपके पास एक वार्ड वाला है तो वह थोड़ा fast काम करता है साथ में आप उसको जितने बार चाहें उतने बार आप उसमें हवा डाल सकते हैं ऐसे में आप खुद ही decide करें कि आपके लिए कौन सा बहतर होगा point number 3 कौन से type का inflator ले automatic की manual दोस्तो manual में ऐसा होता है कि आपको tire में जितना हवा डालना है उतना हवा हो जाने के बाद आपको manually switch को off करना पड़ेगा और वहीं अगर आप एक automatic वाला लेते हैं तो आपको वहाँ पी PSI set करना पड़ेगा डिस्प्ले में और जैसे ही उतना air आपके car में चला जाएगा automatically power cut हो जाएगा मेरी साबस आपको automatic ही लेना चाहिए हो सकता है थोड़ असा costly हो दो-तिन सुर्पे आपको extra देना पड़ सकता है लेकिन काम जादा अच्छे से वो करता है accurately अगर आपको tire में हवा डालना है तो आपको automatic लेना चाहिए point number 4 एक tire inflator काफी heavy होगा size भी उसका काफी बड़ा होगा space घेरेगा लेकिन दोस्तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है अगर आप एक compact size का tire inflator लेते हैं तो वो बहुत छोटा size का होता है और easily आप कहीं पे भी उसे carry करके ले जा सकते हैं आपके car पे बिलकुल भी load नहीं आएगा वा भीया बहुत अच्छा मानगा है यह तुम्हें जल दे भीया का channel subscribe करो चलो चलो जा सबस्क्राइब करो दोस्तो ऐसा नहीं कि market का सबसे best tire inflator है market में और भी अच्छे tire inflators available है उन सबका unboxing और review में आपको future में देता रहोंगा लेकिन अगर आप list बनाएंगे top 10 best tire inflators की तो उसमें इसका भी नाम आपको मिल जाएगा guys दूसरी बात यह है कि यह एक non Chinese brand है ऐसा नहीं कि आप ले आया और कुछी दिनों में यह खराब हो जाएगा यह एक German brand है और आपको इसमें one year का warranty मिलता है market में जो tire inflators मिलते हैं उन सब में use किया गया है plastic body और यह एक ऐसा tire inflator है इसमें आपको मिल जाता है metal body और साथ ही में इसमें use किया गया 100% copper winding motor इसे मैंने online Amazon से purchase किया था 2400 rupees में आप इसे चाहिए तो offline भी purchase कर सकते हैं कोई भी car showroom या car service center में easily आपको यह मिल जाएगा heavy duty होने के वज़े से सभी service center या car showroom इसे जरूर रखते हैं अपने पास तो उमीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए helpful है मिलता हूँ एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्क्राइब